हमारे समाज के उपर जिस तरीके से कुछ ऐसी ताकतों ने जो मनुवादी ताकते हैं उन्होंने कुटहरागाद किया था हमारे सबसे बड़े आस्ता के केंद्र को दौस्त किया था जिससे सीधे तौर पे सिर्फ हमारे दिल पे नहीं हमारी आत्मा के उपर प्रहार हुआ था हमें चोट लगी थी, तकलीफ हुई थी, आज सुप्रीम कोट ने उसके उपर जो हमारा संगर्श था, जो हमने महाँ पर याची का डाली थी और खास तोर पे, मैं उस चीज के लिए धन्यवाद करना चाहता हूँ, अपने बड़े भाई परदीब जैन आदितिया जी का, जो म इंद्र में मंत्री भी रहे, खास तोर पे धन्यवाद इन का इस बात के लिए करना चाहूँगा, ये हमारे समाज के नहीं है, दलिस समाज के नहीं है, लेकिन जो भी ऐसा व्यक्ति, जो हमारे समाज के लिए, हमारे गुरू के लिए, अपने आपको समर्पित करें, तो एक इन बार उसके लिए जोरदार तानिया जुरूर ज़रूर ज़रूने के लिए, इन्होंने दिन देखी, ना रात देखा, सुप्रीम कोट में जाने के बाद, आप समझते हैं कि पैसा किस तरीके से लगता है, उन्होंने उसकी भी परवा नहीं की, लेकिन अगर समाज के अगर संगर्श करने के लिए आए, तो हम इनका अपने तहे दिल से धन्यवाद करते हैं, मैं आप लोगों से एक सवाल कूछना चाहता हूँ, संसमाज से भी और यहाँ पर उपस्तित अपने सात्यों से भी, आज के फैसले से आप लोग संतुष्ट हैं? नहीं! बहुत हम लोग भी संतुष्ट नहीं हैं, यह जो फैसला हुआ है, इसमें फिर कंजूसी है, इसके अंदर मेरा सीधे तोर से आरोप है, कि एक तरफ आयोधिया में आप पांसो करोड रुपे का बजट लगाते हैं, आयोधिया के अंदर मंदिर बनाने के लिए, वहाँ पर सालों सा जिदो जैद चलती है, कोट के अंदर भैस होती है, मुकद में लड़े जाते हैं, राजनीती की जाती है, उसके नाम पे वोट मांगा जाता है, और जो गरीबों का मंदिर है, शोशितों का मंदिर है, दलितों का मंदिर है, उसको पहले तो तोड़ दिया जाता है, हमारे रि और मर्गम भी कैसे लगाती है कि नमक छिलक छिलक के हमारे को उसके उपर हमारे जखमों के उपर हमारे बरदाश्ट को चेक करती है मैं यहां पर आप सब लोगों से अपील करना चाहता हूँ कि जिस तरीके से हमारे संद गुरू वागमारे जी ने यहां पर कहा कि वो आदेश करेंगे मैं आप से इस चीज़ के लिए हाद जोड़ के विंती करता हूँ आपके हर आदेश का पालन करने के लिए पूरे देश भर के जो हमारे समाज के और गुरू महराज के जो अन्युआई हैं हम सब लोग मिलकर सरकार से मांग करते रहेंगे और यह जंग जारी रहेगी यह संगर्ष जारी रहेगा जब तक पूरी बारा भीगा साथ बिस्वा जमीन जो पंद्रा सौन नौ में वापिस नहीं मिलती तब तक हम चैन की सांस नहीं लेंगे तो हमने जो कहा यह कहा कि सरकार ने जिस तरीके से गुरू जी मैं आपको बताना चाहता हूँ क्योंकि वहाँ पर हमारी परदीब जैन भाई और हम लोग अशोग बार्ती जी भी वहाँ पर थे और हमारे कुछ और साती आपए रेकर में थे में वहाँ पर रिष़ी पाल जी भी टोड में पर उपस्थी थे महां पर मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर सरकार का जो वकील था कोट ने तो कहा जस्टिस मिश्रा ने कहा कि आप वहाँ पर पोटा केबन जो लकड़ी का कमरा 20 बाइ 20 का है वहाँ पर गुरू रविदास जी को रखने की बात कर रहे हो उसको पक्का क्यों नहीं बना देते तो उसने बोला जो सरकार का वकील है मतलब सरकार की बाशा सरकार की जो ब्यान बाजी थी वो क्या थी वो वकील के माद्यम से थी उसने कहा कि जी वो फॉरेस्ट का एरिया है वहाँ पर पक्का स्ट्रक्चर नहीं बना सकते तो जस्टिस ने कहा तो फिर जमीन को देरो अगर फॉरेस्ट की बात है तो हमारे वकील ने उसके उपर कहा कि सर ये फॉरेस्ट, ये डीडिये, ये सरकार उस वक्त में पैदा भी नहीं हुई थी जब ये जगा गुरू रविदास जी को मिली थी तो उसके बाद गुरू रविदास जी के इस बात को सुनकर जस्टिस ने कहा कि नहीं हम इस जगा को बढ़ाते हैं और आप लोग, आप लोग हमारे वकील ने कहा कि हम संतुष्ट नहीं हैं इस बात से जो आप फैसला सुना रहे हैं हम इसमें रिक्वेस्ट करना चाहते हैं उसने बुला कि यह जो अटॉर्मी जनरल यहां पे खड़े हैं मतलब जो सरकार का वकील कड़ा है आप इससे बात कीजिए, यह जगा दे सकते हैं यह कोट के अंदर, आप थे रिशिपल जी आपके सामने वाली बात, कोट के जिस्टिस ने कही कि आप इनसे बात कीजिए तो हम आपको यह बताना चाहते हैं कि उसने अपना छोटा दिल, अपना खोट सरकार ने कोट के अंदर पेश किया हम उससे संतुष्ट नहीं हैं हम अपनी आवाज उठाएंगे कहा है, सरकार ने कहा है कि उसकी जो समीती बनेगी उसका चैन भी उसके मेंबर कौन होंगे वो सरकार करेगी लेकिन हमें ये मनजूर नहीं है क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुछ लोगों ने जो गदार थे समाज के उन्होंने अपने वकील के माद्यम से माँ पर साइन करवाए है और वो लोग सीधे तौर पर मैं सीधे तौर पर यारोप लगाना चाहता हूँ जो RSS के लोग पर उन लोगों के साइन उसके उपर होए थे जिस RSS की वजह से ये मंदिर तूटा जिस भारतिय जंता पार्टी की वजह से ये मंदिर तूटा तो मैं यहाँ पर कोई राजनीती की बात नहीं करना चाहता हूँ लेकिन बात कहनी इसलिए आवशक है क्योंकि समाज को मालूम होना चाहिए कौन गदार है समाज का और कौन समाज के लिए लड़ाई लड़ा है गुरू जी ने भी यही वाली बात कही कि जिन लोगों ने साइन कर रहा है उनको भी चेक करने की आवशक्ता है उनको भी आवशक्ता है चेक करने की कि क्यों उन्होंने साइन किया कि जब पूरा समाज यह कह रहा है कि पूरी जमीन हमको मिले और दूसरी तरफ वो चुपचाप कमरे के अंदर साइन करकर आ जाते हैं क्या कि हमें समझोता मन्जूर है आप 20 बाइ 20 के खोके के अंदर गुरू रविदास जी को रख दो मैं आपने हमें यापर बुलाया बोलने का मौका दिया आपका आशिरवात मिला उसके लिए मैं आप सब लोगों का धन्यवात करता हूँ इसमें दिल्ली सरकार और केंदर सरकार दोनों की लापरवाही की वज़े से ये नुकसान पहुचा है और उसके लिए हम आपके साथ में हमेशा खड़े रहेंगे धन्यवात अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले